आज हम ऐसी चटनी बनाने जा रहे हैं कि आप इसका स्वाद बार बार ज़रूर याद करेंगे और बनाकर ज़रूर खाएँगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट चटनी, बहुत ही कम सामान में और बहुत ही आसान तरीके से जल्दी ये चटनी बनके तैयार हो जाती है। नमस्कार, Prabha ki rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं आम और नारियल की चटनी। चलो इसको बनाना हम शुरू करते हैं। हमने नारियल लिए हैं, ए एक आम ही हम डाले हैं, ज़्यादा आम नहीं डालेंगे। ये आम हम छील के काट लेंगे। ये अदरक लिए हैं, ये हरी मिर्ची लिए हैं, ये लहसुन छील लिए हैं, हरी धनिया पत्ती लिए हैं। अब ये सब डाल के हम पीसेंगे। ये नारियल की चटनी में थोड़ा हल्का खटास रहता है तो बहुत ही स्वादिष्ट चटनी बनती है। ये आम एक हमने छील के काट लिए हैं, ये लहसुन डाल दिए, ये अदरक डाल दिए, ये हरी मिर्च डाल दिए चार पांच, और धनिया की पत्ती हम थोड़ा तोड़ के डाल दिए। अब हम इसमें डालेंगे नमक और थोड़ा पानी। ये पानी डाल के अब हम इसे पीस लेंगे। देखिए हमारी चटनी पीस के तैयार हो गई है। अब इसमें हम लगाएंगे तड़का। ये हमने तड़का लगाने के लिए राई डाल दिए हैं। इसमें राई और कढ़ी पत्ता का मात्र तड़का रहता है, बहुत ही स्वादिष्ट ये तड़का रहता है। देखिए हम चटनी में तड़का लगा दिए हैं। चटनी थोड़ा पतला करने के लिए हम थोड़ा पानी डाल दिए हैं। आपको जितना पतला गाढ़ा चाहिए उतना कर लीजिए। आपको यदि ज़्यादा खट्टी चाहिए तो दो आम डाल दीजिए, हम एक ही आम डाले हैं। ये थोड़ा ऐसे हल्का उबाल आए कि नारियल की चटनी का गैस बंद कर दीजिए, ज़्यादा नहीं उबालना है। ये बहुत ही स्वादिष्ट देखिए चटनी बन के तैयार हो गई है। आप ज़रूर इसी तरीके से चटनी बनाकर खाइए। आप अपना अनुभव हमें ज़रूर बताइए। आप हमें कमेंट करके अपना अनुभव बताते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है। आपको video अच्छा लगा हो like karen, share karen, prabha ki rasoi को subscribe karen. ये video देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले video में।